हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग? मुझे लगता है सभी अच्छे ही होंगे। तो आज की हमारी यह वीडियो थोड़ी खास है क्योंकि आज हम बात करने वाले मुकेश दहिया जी के बारे में कि मुकेश दहिया जी अच्छे हैं या बुरे हैं। बहुत सारे कमेंट्स भी आ चुके हैं अब तक मेरे पास कि मुकेश दहिया जी ने इस कलाकार को निकाला, फंडी को निकाला या फिर तो लाला जी को निकाला, पुराने लाला जी को निकाला। तो आप सभी के मन में भी यह डाउट होगा और लोगों ने भी खड़ा कर दिया होगा आपके मन में डाउट कि मुकेश दहिया अच्छे नहीं हैं या फिर तो कैसे ही हैं। तो वो मैं आपको आज इसी वीडियो में बताऊंगा, उनके जो बातें हैं, उनके कारनामे हैं, वो सारी बातें मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा और आप खुद डिसाइड कर लेना कि वो अच्छे हैं बुरे हैं, आपके मन के भी डाउट निकल जाएंगे। तो चलो शुरू कर लेते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से सब्सक्राइब कर लो, बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिलती है और सबसे पहले। तो चलो अब शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं आपको बताऊं तो हमारे मुकेश दहिया जी ने बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ में काम किया है, जैसे कि आप मान लीजिए हरियाणवी इंडस्ट्रीज सीरियल्स के अंदर भी काम किया है, क्राइम वाले कुछ सीरियल्स आते थे उनके अंदर भी काम किया है। और अब हमारे कुनबा धर्मे के भी वो एक मशहूर कलाकार हैं, उनके खुद ने यहाँ पर हमें कुनबा धर्मे को बनाया है। मल्टी टैलेंटेड हमारे मुकेश दहिया जी एक मल्टी टैलेंटेड पर्सन हैं जो बहुत सारे फील्ड्स के अंदर काम कर चुके हैं। और अब मैं उनकी एक अच्छी बात मैं आपको बताना चाहूँगा, जो सबसे मेन बात है वो है दूसरों का करियर बनाना। मुकेश दहिया ने अब तक 100 से ज़्यादा लोगों का करियर बना दिया है, 100 से ज़्यादा लोगों का अब तक करियर बना चुके हैं। और यह कोई छोटी बात नहीं है दोस्तों, 100 से ज़्यादा लोगों को जो जिन्हें लोग जानते ही नहीं थे उनका करियर मुकेश दहिया जी ने बना डाला और यह सिर्फ मुकेश दहिया जी की दया से ही हुआ है। और अगर हम बात करें जिन लोगों ने अफवाह फैलाई है उनके नाम तो शायद आप जानते ही होंगे और मैं किसी का नाम यहाँ पर नहीं लेना चाहता, और आप जानते ही होंगे किन्होंने यह अफवाह फैलाई है। अगर आप जानते हो तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि किसने अफवाह फैलाई है। और अगर हम बात करें, आपके मन में भी एक डाउट था कि कसूता हरियाणा कुछ क्या है, कू है, मतलब आपके मन में भी कसूता हरियाणा से रिलेटेड कुछ डाउट थे, तो वो मैं आपको बता दूं तो कसूता हरियाणा के 90% जो कलाकार हैं वो पहले हमारे दहिया सर के साथ काम करते थे कुनबा धर्मे के अंदर, फिर उन्होंने दहिया सर का साथ छोड़ दिया, आप कह सकते हैं उन्होंने धोखेबाजी की है। तो यह कसूता हरियाणा वाले जितने कलाकार हैं उनकी गलती है, हमारे मुकेश दहिया जी की गलती नहीं है इसके अंदर। तो अब आप जान ही चुके हैं मुकेश दहिया जी कैसे हैं। नेचर के हिसाब से बताऊं तो मुकेश दहिया जी दिल के बिल्कुल साफ हैं और कोई भी उनके अंदर लोभ नहीं है, किसी के प्रति कोई भी दुष्भावना नहीं है, बहुत अच्छे इंसान हैं मुकेश दहिया जी। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, और मुझे कमेंट में बताना कि आपका क्या जो अर्थ निकला, अच्छे हैं या बुरे हैं, मुझे कमेंट में ज़रूर बताना दोस्तों। ठीक है, मैं आपसे अगले वीडियो में मिलता हूँ।